पत्रकार और fact checker Mohammad Zubair के खिलाफ दर्ज मामलों की जांच के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने विशेष जांच टीम गठित की है। Zubair के खिलाफ UP में कुल छह केसेस दर्ज हैं। इनमें से दो मामले Hathras और एक एक केस Sitapur, Lakhimpur Kheri, Ghaziabad और Muzaffarnagar जिले में दर्ज हैं। इनके अलावा एक केस Delhi में दर्ज है, जिसमें Delhi Police ने उन्हें 27 जून को गिरफ्तार किया था। इस तरह Mohammad Zubair Delhi और UP में दर्ज कुल सात केसों का सामना कर रहे हैं। UP सरकार ने जो SIT बनाई है उसे लखनऊ के जेल आईजी प्रीतिंदर सिंह हेड करेंगे। डीआईजी अमित वर्मा भी इस टीम का हिस्सा होंगे। UP पुलिस का कहना है कि SIT के जरिए Zubair के खिलाफ दर्ज मामलों की निष्पक्ष और पारदर्शी जांच की जाएगी। इससे पहले Zubair को 11 जुलाई को Sitapur जेल से Delhi की तिहाड़ जेल में शिफ्ट कर दिया गया था। Mohammad Zubair fact checking news website Alt News के को फाउंडर हैं। ये वेबसाइट फेक न्यूज़ के खिलाफ काम करती है और उनसे जुड़े सही तथ्यों को प्रकाशित करती है। Zubair के खिलाफ ज्यादातर मामले धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने, आपत्तिजनक टिप्पणी, दो समुदायों के बीच दुश्मनी फैलाने जैसी धाराओं के तहत दर्ज हैं। UP पुलिस के मुताबिक Hathras और Sitapur में Zubair के खिलाफ इस साल केस दर्ज हुए हैं। वहीं दूसरे जिलों में जो केसेस हैं वो 2021 में दर्ज हुए थे। अभी तक किसी मामले में Zubair के खिलाफ आरोप सिद्ध नहीं हो पाए हैं। जानते हैं कि उनके खिलाफ ये केस दर्ज क्यों हैं और क्या-क्या धाराएं लगाई गई हैं। Sitapur केस की बात सबसे पहले करते हैं। Sitapur के खैराबाद थाने में इस साल 1 जून को एफआईआर दर्ज करवाई गई थी। Zubair के खिलाफ आईपीसी की धारा दो सौ पचानवे ए यानी कि धार्मिक भावनाओं को आहत करने के इरादे से जानबूझकर दुर्भावनापूर्ण काम करना और IT act की धारा सड़सठ इलेक्ट्रॉनिक रूप से अश्लील कंटेंट को प्रकाशित या प्रसारित करना, इनके तहत केस दर्ज किया गया। ये केस राष्ट्रीय हिंदू शेर सेना के जिला अध्यक्ष भगवान शरण ने दर्ज करवाया था। Zubair पर आरोप है कि उन्होंने हिंदू धार्मिक नेताओं को हेट मॉन्गर यानी नफरत फैलाने वाला कहा था। उन्होंने 27 मई के अपने एक ट्वीट में तीन हिंदू नेताओं के लिए शब्द का इस्तेमाल किया था। इन हिंदू नेताओं यति नरसिम्हानंद, बजरंग मुनि और आनंद स्वरूप के खिलाफ मुसलमानों को लेकर हेट स्पीच मामले में केस दर्ज हैं। Zubair ने अपने खिलाफ दर्ज एफआईआर को रद्द करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। फिलहाल इस केस में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद Zubair को गिरफ्तारी से राहत मिली हुई है। मामले में सुप्रीम कोर्ट ने Zubair को अंतरिम जमानत दी थी, जो 7 सितंबर को अगली सुनवाई तक जारी रहेगी। 12 जुलाई को कोर्ट ने UP पुलिस को 4 हफ्ते में जवाब दाखिल करने को कहा है। अब बात करते हैं Lakhimpur Kheri केस की। पिछले साल Lakhimpur Kheri जिले के मोहम्मदी थाने में भी Mohammad Zubair के खिलाफ एक केस दर्ज किया गया था। सुदर्शन न्यूज के एक पत्रकार आशीष कुमार कटियार ने 18 सितंबर 2021 को एफआईआर दर्ज करवाई थी। एफआईआर में कटियार ने दावा किया था कि Zubair ने 14 मई 2021 को अपने ट्वीट के जरिए सुदर्शन न्यूज के खिलाफ अफवाह फैलाई थी। इस मामले में भी Zubair पर धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरोप लगा था। उनके खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए यानी कि समुदायों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देना, इसके तहत केस दर्ज किया गया था। 11 जुलाई को जिले की स्थानीय अदालत ने Zubair को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजने का आदेश दिया था।
इसके अलावा उनके खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए, पाँच सौ पाँच एक बी, पाँच सौ पाँच दो जोड़ दी गई। Zubair की जमानत याचिका पर तेरह जुलाई को सुनवाई होनी है। Zubair ने अपने ट्वीट में सुदर्शन न्यूज पर फेक न्यूज फैलाने का आरोप लगाया था। उन्होंने ट्वीट में लिखा था कि सुदर्शन न्यूज ने मदीना की मस्जिद को गाजा की एक पुरानी तस्वीर के ऊपर एडिट कर लगाया और ग्राफिक्स से मस्जिद पर बमबारी को दिखाया गया था। उन्होंने UP पुलिस से चैनल के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की थी। Ghaziabad केस पर आते हैं। 15 जून 2021 Ghaziabad के लोनी बॉर्डर थाने में Zubair और अन्य लोगों के खिलाफ केस दर्ज हुआ। यह मामला एक बहत्तर साल के बुजुर्ग के साथ पिटाई के वीडियो से जुड़ा था। Zubair ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा था कि बुजुर्ग को पीटने वाले उनसे जबरन जय श्री राम बोलने को कह रहे थे। हालांकि बाद में Ghaziabad पुलिस के बयान के बाद Zubair ने अपना ट्वीट डिलीट कर दिया था। पुलिस ने कहा था कि लोगों ने वीडियो को जांचे बिना तनावपूर्ण माहौल पैदा करने और सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश की। एफआईआर में आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन ए, दो सौ पचानवे ए, पाँच सौ पाँच, एक सौ बीस बी, चौंतीस लगाई गई थी। इस मामले में Zubair के अलावा पत्रकार Rana Ayyub, Saba Naqvi, news website the Wire, Congress नेता सलमान निजामी, मकसूर उस्मानी, शमा मोहम्मद के नाम भी शामिल थे। इन सभी लोगों ने बुजुर्ग की पिटाई का वीडियो शेयर किया था। खबरों के मुताबिक पीड़ित बुजुर्ग ने ही पहले जबरन जय श्री राम बुलवाने की बात शिकायत में कही थी। हालांकि बाद में वो अपने बयान से पलट गए थे। Zubair ने बाद में अपने ट्वीट को डिलीट कर लिखा था, मैंने जो वीडियो पोस्ट किया था उसे डिलीट कर दिया है। पुलिस अधिकारियों और पत्रकारों से बातचीत के आधार पर पीड़ित से जबरन जय श्री राम का नारा लगवाने वाली बात साबित नहीं हो पाई है। अब बात करते हैं Muzaffarnagar केस की। Zubair के खिलाफ पिछले साल जुलाई में एक और केस दर्ज हुआ। एक व्यक्ति अंकुर राणा ने उन पर जान से मारने की धमकी देने का आरोप लगाया। उसने Muzaffarnagar के चरथावल थाने में 24 जुलाई 2021 को Zubair के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई थी। इसके बाद Zubair पर आईपीसी की धारा एक सौ बानवे, पाँच सौ चार और 506 के तहत एफआईआर दर्ज हुई थी। ये मामला भी सुदर्शन न्यूज के वीडियो पर Zubair के ट्वीट से ही जुड़ा था। शिकायतकर्ता ने एफआईआर में बताया था कि उसने इस मामले को लेकर Zubair से बात की थी। अंकुर ने आरोप लगाया कि Zubair ने गाली गलौज करते हुए इस मैटर में पड़ने पर उन्हें जान से मारने की धमकी दी थी। Hathras केस। Hathras की स्थानीय अदालत ने 12 जुलाई को Zubair के खिलाफ वारंट जारी किया। उन्हें 14 जुलाई को पेश होने को कहा गया है। Hathras में Zubair के खिलाफ दो मामले दर्ज हैं। दोनों केस इसी साल दर्ज किए गए। एक केस सिकंदरा राऊ थाने में है। यहां उनके खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास, एक सौ तिरपन ए, तीन सौ तिरपन, एक सौ अट्ठासी और एक सौ बीस बी के तहत केस दर्ज हैं। यह एफआईआर पुरदिल नगर के चौकी इंचार्ज सोनू राजौरा ने 4 जुलाई को दर्ज कराई थी।
दूसरा केस Hathras सदर थाने में दर्ज है। यह केस एक हिंदूवादी कार्यकर्ता दीपक शर्मा ने 14 जून को दर्ज करवाया था। यहाँ भी आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए, दो सौ पचानवे ए, दो सौ अट्ठानवे और आईटी एक्ट की धारा सड़सठ के तहत केस दर्ज किया गया। दीपक शर्मा ने आरोप लगाया था कि जुमे की नमाज के दौरान जो हिंसा, यानी कि जून में जो हिंसा हुई थी, उसके लिए Zubair का ट्वीट जिम्मेदार था। दीपक ने कहा था कि Zubair अपने ट्वीट के जरिए भारत में दंगे करा रहे हैं। उन्होंने देवी देवताओं के अपमान को लेकर शिकायत दर्ज कराई थी। UP पुलिस ने 12 जुलाई को अपने बयान में कहा है कि Zubair के खिलाफ मामलों की जांच के दौरान SIT सभी जिलों की स्थानीय पुलिस से सहयोग लेगी। स्थानीय पुलिस मामले से जुड़े सभी कागजात SIT को हैंडओवर करेगी। साथ ही SIT लोकल पुलिस की मदद लेने के लिए स्वतंत्र होगी। पुलिस ने कहा है कि SIT सभी मामलों में तेजी से जांच कर कोर्ट में चार्जशीट दायर करेगी। इसके अलावा Delhi में भी Zubair पर केस दर्ज हुआ था। उनके खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन और दो सौ पचानवे ए के तहत ये केस दर्ज किया गया। जिस ट्वीट के लिए उन्हें गिरफ्तार किया गया उसे Zubair ने मार्च 2018 में पोस्ट किया था। उन्होंने ट्विटर पर एक तस्वीर शेयर की थी जो उन्नीस सौ तिरासी में आई ऋषिकेश मुखर्जी की फिल्म किसी से ना कहना का स्क्रीनशॉट था। तस्वीर में हनुमान होटल लिखा हुआ दिख रहा था। इसी तस्वीर को शेयर करते हुए उन्होंने ट्वीट में लिखा था, 2014 से पहले हनीमून होटल, 2014 के बाद हनुमान होटल। पिछले महीने एक ट्विटर यूजर ने Delhi Police को टैग कर इस ट्वीट के खिलाफ कार्रवाई करने की अपील की थी। इसी पर कार्रवाई करते हुए Delhi Police ने उन्हें गिरफ्तार किया। एफआईआर में लिखा है कि Zubair ने एक विशेष समुदाय की धार्मिक भावनाओं को अपमान करने के इरादे से पोस्ट किया था। बाद में जांच के दौरान Zubair की वेबसाइट Alt News पर Delhi Police ने विदेशी फंडिंग कानूनों के उल्लंघन का आरोप भी लगाया। आईपीसी की धारा 120 बी, 201 और विदेशी चंदा नियमन कानून की धारा 35 भी जोड़ दी गई। 14 जुलाई को Delhi कोर्ट में उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई होनी है। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आए हैं हमारे साथी साकेत। मेरा नाम है दिव्यांशी, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।